Dear students, welcome back. अपने पीजी एंट्रेंस टेस्ट और यूजीसी नेट की तैयारी को थोड़ा विराम देकर के आइए एक ह्यूमन ट्रेजेडी जो हमारे आंख के सामने अनफोल्ड हो रहा है उसको समझने की कोशिश करें Global Politics और IR के नजरिए से, और इस नजरिए से भी कि आने वाले एग्जामिनेशन में क्या उससे कुछ चीजें निकल के आ सकती हैं। लेकिन उससे भी बड़ी एक ह्यूमन ट्रेजेडी जो हम लोगों के आंख के सामने अनफोल्ड हो रहा है हमारे एक पड़ोसी राष्ट्र में, तो उस पर थोड़ी सी चर्चा करनी, क्योंकि POLITICAL SCIENCE के आप स्टूडेंट हैं, ये अच्छा रहेगा। ये बिल्कुल एकेडमिक डिस्कशन है, इसमें कोई ओपिनियन नहीं है और ये एक फैक्ट पे बेस्ड एक मिनी रिसर्च जो, जो बहुत ज्यादा टाइम में नहीं की गई है, उस पे बेस्ड ये एक तरह का, आ, फैक्ट फाइंडिंग और आपको बताने के लिए है, और फिर उससे कुछ निष्कर्ष की क्या हम Global Politics और IR जो आप पढ़ते हैं उससे क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं, ये एक छोटा सा प्रयास है। So let us begin the Afghan crisis from the perspective of global politics and IR. अब यहाँ पे मैं शुरुआत कर रहा हूं दो पिक्चर से। देखने में तो बड़ी फेमिलियर पिक्चर है ये जो है, यदि आपको यहाँ मत देखिए कि यहाँ क्या लिखा हुआ है, इसको भी मत पढ़िए। तो यहाँ पे देखिए एक छत पे एक हेलीकॉप्टर है और किस तरह से लोग जो है गिरे पड़े जा रहे हैं इस हेलीकॉप्टर से निकल भागने के लिए। ये साउथ वियतनाम का 1975 का सीन है। वो जगह है सैगॉन। सैगॉन जो है साउथ वियतनाम की राजधानी होती थी और वहां पे बीसों साल से जो है अमेरिका युद्ध लड़ रहा था वियतनाम के गुरिल्ला वॉरफेयर से, वॉरियर से, नॉर्थ और साउथ वियतनाम। नॉर्थ वियतनाम जो है वो कम्युनिस्ट कंट्रोल था, हो ची मिन, और साउथ वियतनाम जो है यूएसए। एक प्रॉक्सी वॉर चल रही थी, बाद में यूएसए पूरी तरह से उस वॉर में आ गया। और 75 में जब वहां से हटने का उन्होंने किया, उस समय हेनरी किसिंगर, किसिंजर थे, तो देखिए कि किस तरह से ये लास्ट हेलीकॉप्टर है यूएस की, यूएस एम्बेसी के छत पे, और कैसे लोग इस पे तड़प रहे हैं इसमें कूद जाने को, कि वहां से किस तरह निकल भागे, ऐसी ह्यूमन ट्रेजेडी थी। अब आप 46 साल बाद देखिए, 46 इयर्स के बाद आप देखिए क्या यही सीन आपको नहीं दिख रहा है। काबुल का एयरपोर्ट है, अमेरिका की जहाज है, और कैसे लोग जो हैं इस पे गिरे पड़े जा रहे हैं। कुछ लोग इसके आगे का सीन यदि आप देखेंगे टायर से चिपक जाते हैं, कुछ लोग जो है हवा में उड़ जाते हैं टायर पे और वो हवा से नीचे गिरते हैं। एक हृदय विदारक दृश्य, मतलब हार्ट रेंचिंग, जो हृदय को कांपा दे। और क्या ऐसा फियर, ट्रेपिडेशन और इंटिमिडेशन होगा कि लोग अपनी जान इस तरह से कुर्बान कर देना चाहते हैं और वहां नहीं रहना चाहते हैं कि हवा से गिर के मर जाएं या टायर से चिपक के और कूद के और गोलियों से, वहां गोलीबारी भी हुई है। तो ये दो पिक्चर 46 साल में, लेकिन कहानी फिर से रिपीट होती है। कैसे हिस्ट्री अपने को रिपीट करता है।
यदि ये सीन देखिए तो ये आपको पढ़ाया गया होगा, आपने बचपन में भी पढ़ा होगा, पार्टीशन हुआ था, लाखों लोग जो हैं इंडिया मतलब पंजाब में, इस इंडिया से, इस पंजाब से उस पंजाब कह लीजिए, मैं इंडियन पंजाब से पाकिस्तानी पंजाब, पाकिस्तानी पंजाब से इंडियन पंजाब, इस तरह से ट्रेनों में भर भर करके आते थे, छत पे कूद के जिनको नई जगह मिल रहा है उस तरह से आ रहे थे बिना अपने किसी सामान संपत्ति के रिफ्यूजी बनने के लिए। और आज चौहत्तर साल बाद आप देखिए सेम सिचुएशन काबुल में कैसे लोग जो हैं वो एयरपोर्ट के तरफ दौड़े चले आ रहे हैं, यहाँ ट्रेन के छत पे हैं, यहाँ देखिए प्लेन के छत पे। आपने कभी कल्पना नहीं की होगी कि हवाई जहाज के छत पे लोग बैठ के यात्रा करने के लिए तैयार हैं। कैन यू बिलीव दिस कि ये चौहत्तर साल बाद फिर से इतिहास इस तरह अपने को दोहराता है। आइए इसके स्ट्रैटेजिक लोकेशन को Afghanistan की देखते हैं और क्यों इस पर ग्रेट पावर की नजर हमेशा से रही है। इस मैप में देखिए कितना इंडिया के करीब है। एक तरह से हमारा ये पड़ोसी देश है, पाकिस्तान बीच में आता है, चाइना से भी ये मिला हुआ है। और इस तरफ देखिए कैसे ये सेंट्रल एशिया का द्वार है। सेंट्रल एशिया मतलब जिसमें उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और टर्कमेनिस्तान जैसे कंट्री हैं जो एक समय में यूएसएसआर के पार्ट थे। कैसे ये ईरान और इंडिया के बीच जो लैंड रूट है उसके बीच में पड़ता है, किस तरह से ये जो है मिडिल ईस्ट को मिलाता है सेंट्रल एशिया से। तो इस नाते इसकी बहुत स्ट्रैटेजिक लोकेशन है। इसी के चलते एक समय में ब्रिटेन और रशियन एम्पायर जो है यहाँ पे ग्रेट गेम खेलती थी इसको कंट्रोल करने के लिए, और उसके बाद जो है यूएसएसआर और यूएसए ने वो गेम खेला, प्रॉक्सी वॉर किया, और आज उसका परिणाम इस ह्यूमन ट्रेजेडी के रूप में दिख रहा है। ये एक पूरे ट्राइबल कंट्री है, यहाँ बहुत सारे ट्राइबल इथनिक ग्रुप हैं और बहुत स्ट्रांग फिजिकली भी होते हैं, मेंटली भी, और लड़ाई और रेजिस्टेंस में उनकी कोई सानी नहीं है। तो उसमें सबसे जो बड़ा ग्रुप है वो पश्तून है, ताजिक है, हजारा है, उज्बेक है, ये चार जो हैं, बाकी और भी बहुत सारे वहाँ ग्रुप हैं। पश्तून जो मेन वहाँ के ट्राइब हैं, आप कह लीजिए द ट्राइब, जो पोस्तो लैंग्वेज बोलते हैं, जो एक, एक फॉर्म ऑफ एंशियंट ईरानियन है बिफोर इस्लाम जब आया था उस टाइम का। इंडिया का जो अफगान कनेक्शन है वो बहुत पुराना और बहुत सुदृढ़ है, मतलब इतना स्ट्रांग हमारा नाता Afghanistan से है कि आपको जब मैं बताऊंगा तो आपको चौंक भी सकते हैं। जो मौर्यन डायनेस्टी, जो चंद्रगुप्त मौर्य का रूल था, वो Afghanistan तक फैला हुआ था। एक समय में आपको पता है कि अलेक्जेंडर द ग्रेट जब इंडिया आए थे तो Afghanistan को जीतते हुए आए थे, तो जब अलेक्जेंडर द ग्रेट लौट गए सिकंदर कह लीजिए, तो वहां पे सेलुकस और उसका जो सेनापति उन लोगों का शासन था। बाद में मौर्य वंश जब वहां शासन किया तो उसको हरा करके तो वो Afghanistan उसके अंडर आ गया। Afghanistan इंपॉर्टेंट रीजन था जो मैथोलॉजिकल गंधारा किंगडम है। गंधारा किंगडम महाभारत में जिक्र मिलता है, जिसकी जिसकी जो प्रिंसेस थी वो गंधारी थी, जिसकी शादी धृतराष्ट्र से हुई थी। तो आप समझ सकते हैं कि कितना एक मैथोलॉजी में भी जो है Afghanistan किस तरह से, और गंधारा आर्ट कितना फेमस है, जो बुद्धिस्ट की जो प्रतिमा जो आती है उसको एक एक पर्टिकुलर टाइप से बनने को गंधारा आर्ट बोलते हैं। कनिष्का एक बहुत फेमस इंडिया के रूलर रहे हैं कुषाण डायनेस्टी के, उन्होंने जो है Afghanistan के बहुत बड़े भूभाग पे उनका राज था और उस टाइम में वहां बामियान में वहां बुद्ध की बड़ी प्रतिमा लगाई गई थी जो Taliban ने बाद में उसको उड़ा दिया था, जो कि बहुत ही दुखद घटना है। तो उस समय में बुद्धिज्म जो है, कनिष्का ने बुद्धिज्म अपनाया था, तो Afghanistan में पूरा बुद्धिज्म फैल गया था। उस समय तो इस्लाम थी नहीं, ये सब बात जो है फर्स्ट सेंचुरी एडी सब के आसपास की हो रही है। उसके बाद जो है शका शक रूलर, इंडो ग्रीक किंग जैसे मिनेंडर जिसको मिलंदा भी कहते हैं, वो लोगों ने वहां पे राज किया Afghanistan पे। फिर मेडिवल काल में जो है महमूद ऑफ गजनी आते हैं, जिन्होंने सोमनाथ मंदिर को लूटा इतने बार। तो वो जो है गजनी कहाँ थी? गजनी जो है Afghanistan में थी। उसके बाद मोहम्मद घोरी आते हैं। घोरी कहाँ है? घोरी जो है Afghanistan में है। ये सब Afghanistan से आए थे। मोहम्मद गोरी ने यहाँ पे पृथ्वीराज चौहान को हरा करके यहाँ दिल्ली सल्तनत की स्थापना की। तो ये Afghanistan से आए हुए लोग थे। देन फिर लोदीज, जिनका यहाँ दिल्ली में पूरा लोदी गार्डन है और लोदी के काफी काफी सारे मकबरे हैं, इब्राहिम लोदी, सिकंदर लोदी, बहलोल लोदी, ये सब लोदीज जो हैं वो अफगान्स थे, दिल्ली सुल्तान थे। शेरशाह सूरी द ग्रेट जो शासन करने वाले, जिन्होंने मुगल हुमायूं को हराया था, वो भी अफगानी थे, अफगानी थे। उसके बाद अहमद शाह अब्दाली आते हैं, जो आपको यदि हिस्ट्री में याद हो, तीसरी जो लड़ाई हुई थी पानीपत की, जो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, उसमें उन्होंने 1761 में, मेमोरी से मैं बोल रहा हूं, उन्होंने मराठों को हराया था थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में अहमद शाह अब्दाली, जो कि Afghanistan के फाउंडर हैं, मॉडर्न Afghanistan के 1747 में उन्होंने स्थापना की एक तरह से, जिस Afghanistan को आज हम जानते हैं, अहमद शाह अब्दाली। और अहमद शाह अब्दाली जो है वो सेनापति थे नादिर शाह के, जिन्होंने 1739, अगेन मैं मेमोरी से बोल रहा हूं, नादिर शाह ईरान के शाह थे जिन्होंने कि दिल्ली में कत्ले आम मचाया था तैमूर लंग के बाद दूसरे दिल्ली को पूरा तहस नहस करने, उनके सेनापति थे अहमद शाह अब्दाली, जिन्होंने मराठों को थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में हराया था। तो इस तरह से यदि आप देखेंगे तो बहुत हमारा स्ट्रॉन्ग कनेक्शन जो है Afghanistan से रहा है, एंशियंट काल से लेकर के और अभी तक।
अब यदि हम यहाँ आए कि रशियन इन्वेजन होता है 1979 में, और वो पूरी तरह से Afghanistan का जो एक तरह से कहिए भाग्य को बदल देता है, और अभी जो हम प्रॉब्लम देख रहे हैं वो वो सोवियत इन्वेजन का ही एक तरह का जो है परिणाम है। तो ये समझने के लिए पहले ब्रीफ हिस्ट्री हम लोग देखें Afghanistan का, जब से ये स्थापना इसकी हुई। जैसा मैंने आपको बताया कि 1747 में अहमद शाह अब्दाली ने इसकी स्थापना की, उसको दुर्रानी एम्पायर कहा गया, और एक समय में दुर्रानी एम्पायर इतना विशाल था कि वो ऑटोमन एम्पायर के बाद मुस्लिम का सबसे बड़ा वर्ल्ड में एम्पायर था। इसके संस्थापक थे अहमद शाह अब्दाली, मैंने आपको बताया, और यही मॉडर्न Afghanistan के भी फाउंडर माने जाते हैं। 1823 में दोस्त मोहम्मद खान जो है, उन्होंने ये दुर्रानी एम्पायर जब मतलब एक तरह से बहुत वीक हो गया, कमजोर हो गया, तो उसको हटा के उन्होंने एमिरेत की स्थापना की। एमिरेत मतलब क्या, जिसके की शासक अमीर कहलाते थे, जैसे अभी भी संयुक्त अरब अमीरात है, तो एमिरेत अब वो जो है दुर्रानी एम्पायर से एमिरेत ऑफ Afghanistan हो गया। नाइनटीन सेंचुरी में ग्रेट गेम खेला जाता था। ये क्या था, मतलब कि ब्रिटिश और रशियन एम्पायर के बीच में वन अपमैनशिप की मेरा Afghanistan होगा, मेरा Afghanistan होगा। रशियन एम्पायर को शुरू से Afghanistan पे नजर नजर थी, क्योंकि जो सेंट्रल एशियन जो उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, कजाकिस्तान एक समय में तो यूएसएसआर का पार्ट भी बन गया, उसके बगल में ये चुकी है और गेटवे टू मिडिल ईस्ट है, तो हमेशा से ही रसिया इसको अपना एक्सटेंडेड नेबरहुड मानता रहा है। और ब्रिटेन तो पूरे वर्ल्ड का उस समय चैंपियन था, इंडिया पे राज करता था, तो वो भी Afghanistan को कंट्रोल करना चाहता था, जिससे कि रशियन एम्पायर उसके बीच में एक बफर स्टेट बना रहे और वो रशियन एम्पायर के सीधे टक्कर में ना आए। तो ये एक ग्रेट गेम का पार्ट बन गया। उसी समय से फुटबॉल खेला जाने लगा Afghanistan के धरती पे, एरिना बन गया वो ग्रेट गेम का, जो आगे यूएसएसआर और यूएसए ने वो बागडोर थाम ली। उसी टाइम में जो है जब इंडिया पे अंग्रेजों का शासन था तो तीन बार कोशिश की अंग्रेजों ने इसको सब्जुगेट करके, जैसे उन्होंने म्यांमार को किया और अदर प्रदेश को किया, अदर स्टेट को किया मिलाने का अपने ब्रिटिश एम्पायर में उन्होंने कोशिश की। लेकिन अफगान अब तो आप समझ गए होंगे कि कितने जो है जाबाज होते हैं, कितने लड़ाके होते हैं और कितने इंडिपेंडेंस प्रेमी होते हैं। वॉर लॉर्ड वहां पे घर घर में होते हैं, हर घर वहां एक फोर्ट जैसा है। तो वैसे में जो है वो कभी सफल नहीं हो पाया और, और Afghanistan कभी ब्रिटेन के कब्जे में नहीं आया, हमेशा एक इंडिपेंडेंट नेशन बना रहा है। ये बहुत बड़ी बात है। यहाँ तीन एंग्लो अफगान वॉर होता है, आप इसको पढ़ लीजिएगा, इसमें ये सब पूछा जाता है, बहुत बार पूछा जाता है। फर्स्ट वॉर में तो एक तरह से ब्रिटेन की हार हो गई, सेकेंड वॉर में ब्रिटेन जीता और उसने फॉरेन अफेयर पे कब्जा जमा लिया, उसका फॉरेन अफेयर कंट्रोल करने लगा और अपने पपेट अमीर को वहां वहां उन्होंने बिठा दिया। लेकिन थर्ड अफगान वार में फिर से जो है वो हार गए ब्रिटेन और फिर से Afghanistan इंडिपेंडेंट हो गया। अमीर अमानुल्लाह खां जो है वो रूलर बना एमिरेट का, इंडिपेंडेंट रूलर, उसने ब्रिटेन ब्रिटिश की कोई बात नहीं मानी। और उसी टाइम में डूरंड लाइन खींची गई थी, जो लाइन सेपरेट करती थी Afghanistan और ब्रिटिश एम्पायर को, जो बाद में जो है पाकिस्तान और Afghanistan के बीच की लाइन बन गई। ऑफ कोर्स ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट था पाकिस्तान। 1933 में जहीर शाह जो है उसके किंग बनते हैं और Afghanistan एक मोनार्की बन जाता है। जहीर शाह जो है वो बहुत लंबे समय तक, सबसे अधिक समय तक जो है वो राजा रहे। हाल हाल तक वो बेचारे आए थे इस क्राइसिस में भी, लेकिन कुछ कर नहीं पाए, उनका डेथ हो गया। जहीर शाह को बहुत वहां इज्जत की जाती है। तो नेक्स्ट फोर डिकेड तक एक मोनार्की रहा, मतलब किंग शासन करते थे। 1964 में जो है वो जहीर शाही होंगे उस समय उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की इंट्रोड्यूस किया वहां पे कि हम तो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड रहेंगे जैसे प्रेसिडेंट होते हैं और प्राइम मिनिस्टर जो है एक्चुअल पावर होल्ड करेगा। लेकिन उसी समय से पॉलिटिकल पोलराइजेशन और पावर स्ट्रगल शुरू हो गया। जो पीएम थे प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद दाऊद, उन्होंने जो जहीर शाह के पीएम थे उन्होंने वो कू कर दिया, मतलब जिसको आप रिवोल्यूशन का कह सकते हैं, रिवोल्ट कह सकते हैं, मिलिट्री रिवोल्ट। और वहां पे Afghanistan एक रिपब्लिक में कन्वर्ट हो गया मोनार्की से। और फिर जो है यूएसएसआर और वेस्टर्न पावर के बीच का गेम जो है शुरू हो गया। 1978 में जनरल दाऊद, जो मोहम्मद दाऊद थे, उन, वो उनकी तख्ता पलट हो जाती है, वो उनके मारे जाते हैं सोवियत जो है प्रो सोवियत कू में। अब सोवियत वहां इन, मतलब इंटरफेयर करने लगा उस गेम में, और सोवियत जो है अपनी एक पपेट गवर्नमेंट बनाता है, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी जो प्रो यूएस थी, वो पावर में आते हैं। लेकिन वो वायलेंट, इतना ज्यादा वायलेंस होता है, सिविल वॉर जैसी सिचुएशन हो जाता है। और मुजाहिदीन, जिसको कि अब अमेरिका बैक करने लगता है, तो मुजाहिदीन और पीपल डेमोक्रेटिक पार्टी के गवर्नमेंट के बीच में लड़ाई होती है। तो अब लड़ाई किसके बीच में हो रही है? मुजाहिदीन लड़ रहे हैं अपने ही गवर्नमेंट से, पीपल डेमोक्रेटिक पार्टी, लेकिन पर्दे के पीछे कौन है? प्रो यूएसएसआर है पीपल डेमोक्रेटिक पार्टी और प्रो यूएसए है मुजाहिदीन। तो एक्चुअल प्रॉक्सी वॉर हो रही है यूएस और यूएसएसआर के बीच में दो मुखौटों को खड़ा करके। यही हमेशा हर जगह कोरिया से लेकर के और हर जगह वियतनाम एंड हर जगह होता रहा, जहां भी एरिना कोल्ड वॉर का हुआ कि लड़ते थे एक्चुअल में यूएसए और यूएसएसआर और एक्चुअल में फील्ड में मरवाते थे किसी और को मुखौटों के रूप में। This is called proxy war या arena of the cold war. अब देखिए क्या होता है, सोवियत इन्वेजन होता है। इसी के साथ जो है वो कोल्ड वॉर इंटेंसिफाई हो जाता है, डिटॉन्ट खत्म हो जाती है। 1979 में सोवियत रूस बोलता है नथिंग डूइंग, अब सीधा वहां पे हम कंट्रोल करेंगे, और वहां हजारों टैंक भेज दिए जाते हैं। सोवियत आर्मी वहां घुस जाती है, Afghanistan पे कब्जा जमा लेती है और बाबरक करमाल जो है उनको वो सोवियत बैक्ड रेजिम अब वहां होता है, सोवियत सोवियत बैक्ड गवर्नमेंट, और बाबरक करमाल जो है वो वहां के प्रेसिडेंट बनते हैं। But western power led by USA वो एक प्रॉक्सी वॉर शुरू करती है। अगेन वही मुजाहिदीन को वो आर्म्स देती है, पैसे देती है फाइट करने के लिए सोवियत सरकार से, सोवियत बैक्ड रेजिम से, और ये सिविल वॉर जो है कंटिन्यूड रहता है। मतलब लड़ाई चल रही है यूएसए यूएसएसआर के बीच में, लेकिन मुखौटे कोई और है। अब बन गया बारबरा कमाल और मुजाहिदीन।
1985 में मुजाहिदीन के बहुत सारे ग्रुप हैं, वो लोग सब पाकिस्तान में जमा होते हैं, पाकिस्तान भी अब उसमें कूद पड़ता है और वो लोग एक अलायंस बनाते हैं सोवियत फोर्सेस से लड़ने के लिए। 1986 में जो है प्रॉक्सी वॉर और तेज हो जाता है, बाबरक कमाल को हटा दिया जाता है और वहाँ नजीबुल्लाह जो है, ये वेरी हैंडसम पर्सन, साढ़े छह फीट के आप देखेंगे तो स्पोर्ट्स पर्सन, पहलवान जैसे लगते हैं, लेकिन उनकी इतनी दर्दनाक मौत होती है कि भगवान किसी को वैसी मौत ना दे। नजीबुल्लाह जो है वो बनते हैं प्रेसिडेंट, अगेन वही सोवियत बैक्ड रेजीम के। 1988 में Afghanistan, यूएसएसआर और यूएस और पाकिस्तान के बीच में पीस एकॉर्ड होता है। ये चारों कंट्री मिलकर के जो है एक ट्रीटी करते हैं, शांति समझौता करते हैं और उसमें ये कहा जाता है कि सोवियत जो है अपनी सेना को हटा लेगा वहां से। एक साल के अंदर ही जो है गोर्बाचोव जो है वो सोवियत सेना को पूरी तरह से वहां हटा लेते हैं। नजीबुल्लाह बेचारे जो हैं छूट जाते हैं, जैसे अभी अशरफ गनी छूट गए, जैसे अभी यूएसए भाग गई, उसी तरह उस समय में यूएसएसआर भाग गई। और वहां जैसे अभी सिविल वॉर, अभी तो सिविल वॉर एटलीस्ट नहीं हुआ Taliban सीधा, लेकिन उस समय तो एक सिविल वॉर हो गया। नजीबुल्लाह ने कोशिश किया एक दो साल तक लड़ने की, जैसे अशरफ गनी ने तो कोशिश भी नहीं किया, वो भाग गए, लेकिन नजीबुल्लाह ने दो तीन साल तक कोशिश किया, लेकिन उनकी बहुत दर्दनाक जो है मौत हुई। उनको घसीट घसीट के उनके लाश को जो है इतना बुरी तरीके से वो प्रेसिडेंशियल पैलेस में उसको घसीट के लोगों के सामने दिखाया गया, वो बहुत दर्दनाक था। तो इस तरह से जो है वहां एक सिविल वॉर जो है नाइंटीज में इरप्ट हो जाता है आफ्टर सोवियत के जाने के बाद। तो आप समझ सकते हैं कि सेम सिनेरियो जैसा अभी देख रहे हैं, अभी यूएसए भाग रहा है, उस समय यूएसएसआर भाग रहा था। अब यूएसएसआर के जाने के बाद या भागने के बाद होता क्या है, एक ब्रूटल सिविल वॉर अगले चार सालों तक, दो तीन साल तो नजीबुल्लाह बेचारे टिके रहे, मतलब मैं बार बार इसलिए कह रहा हूं कि उनकी बहादुरी को सलाम, क्योंकि अभी तो अशरफ गनी तो एक दिन भी नहीं टिके, भाग गए अपनी जान बचा के। नजीबुल्लाह जी ने अपनी जान दे दी, लेकिन वो टिके रहे। 1992 से 96 तक जो है सिविल वॉर चलता रहा, जो इथनिक वॉर लॉर्ड इतने सारे थे, गुलबदीन हिकमतियार इस्लामिक पार्टी के वो लड़ते थे, अहमद शाह मसूद जो है नॉर्दर्न अलायंस जिनको यूएसएसआर सपोर्ट करती थी वो नॉर्थ एरिया में लड़ते थे, और Taliban जो है 1994 में उभरने लगा। Taliban का जो मतलब होता है वो है स्टूडेंट, वहां के लोकल पश्तून लैंग्वेज में कह लीजिए स्टूडेंट। Taliban वो बेसिकली मदरसों में पढ़े हुए स्टूडेंट का ग्रुप था जो कि साउदर्न Afghanistan और पाकिस्तान में ज्यादा थे, लेकिन इनको सपोर्ट वो मुजाहिदीन के ये पार्ट होते थे, तो इनको ढेर सारा आर्म्स एम्यूनिशन तो यूएसए ने दिया था। तो Taliban एक तरह का यूएसए का ही खड़ा किया हुआ जो है भस्मासुर है, जो बाद में उनके ही ऊपर अटैक का कारण बन जाता है। ऐसा ही होता ही है कि जब आप किसी को सपोर्ट करते हैं तो एक समय में वही आपके लिए आफत का परकाला बन जाता है। तो Taliban सबसे स्ट्रांग बना, उस, उसने सबको हराया और 1996 में Taliban established Islamic rule as per Sharia.
जो आपको मैंने पढ़ाया भी है, शरिया जो इस्लामिक लॉ के तौर पे उन्होंने कहा कि अब शासन चलेगा, तो वोमेन जो है पर्दे में आ गई, उनको स्कूल जाना बंद हो गया, उनकी शिक्षा दीक्षा खत्म हो गई, वोमेन को घर से बाहर नहीं निकलना है और कोई सिनेमा थिएटर नहीं, म्यूजिक एंड जितना भी आप सोच सकते हैं जो एक बैक मतलब चले जाना कल्चर में बहुत पीछे, उस टाइप का शासन हुआ जिसको कि बहुत लोग अभी भी बहुत ही फियर के साथ याद करते हैं, बहुत ही टॉर्चरस, बहुत फंडामेंटलिस्ट और बहुत ही दकियानुसी, बहुत कंजर्वेटिव टाइप का रिजीम पांच साल का रहा मुल्ला मोहम्मद उमर के नेतृत्व में। तो उसको कोई भी याद नहीं करना चाहता और उसी डर से Taliban के उस सिहरन भरे जो पांच साल थे कि लोग अभी टायर पे चढ़ के और वो हवा से कूद करके भी जान देने को तैयार है, लेकिन Taliban रूल में नहीं आना चाहते हैं, इसी पांच साल के एक्सपीरियंस के बारे में। 1996 में ओसामा बिन लादेन एक और आफत का परकाला जो है वो जो कि सऊदी अरब के बिलियनियर थे, लेकिन उनका झुकाव जो है वो जिहाद के तरफ था कि हम पूरी दुनिया में जो है वो इस्लामिक राज स्थापित करेंगे, तो हर जगह वो सपोर्ट करते थे अपने पैसे से इधर उधर से। तो वो जो है आकर के बस जाते हैं अपने अलकायदा की स्थापना तो उन्होंने 88 में ही कर दी थी। अलकायदा के सारे गुर्गों के साथ में वो जो है टोरा बोरा के पहाड़ियों में वो अपना बेस बनाते हैं और मोहम्मद उमर के वो दोस्त बनते हैं और गेस्ट बनते हैं ओसामा बिन लादेन। अब 1998 में अलकायदा जो है एक बड़ा सा अटैक करता है, टेररिस्ट सिमल्टेनियस बम बरसाता है यूएस एम्बेसी में, नैरोबी में, केनिया में, दार एस सलाम, तंजानिया, 224 लोग मारे जाते हैं, पूरा तहलका मच जाता है। और यूएसए जो है क्रूज मिसाइल से अटैक करता है Afghanistan पे, टोरा बोरा में उसको मारने के लिए उसको ऑपरेशन इन्फिनाइट रीच नाम दिया गया। 2001 में सबसे बड़ा जो है कारनामे को, टेररिस्ट कारनामे को अंजाम देता है Osama bin Laden, al Qaeda Afghanistan से बैठ करके, जो कि 9/11 के रूप में आप सब जानते हैं क्या हुआ था। और यूएसए ने सीधा डिक्लेयर कर दिया war on terror on Taliban regime, क्योंकि उसने मोहम्मद उमर को warning the George Bush president USA ने कि तुम ओसामा बिन लादेन को हमें सौंप दो और उसके सारे जो टेररिस्ट अलकायदा के कैंप हैं उसको बॉम्ब से उड़ा दो, लेकिन ऐसा उन्होंने किया नहीं मोहम्मद उमर। तो इसको, इसके चलते यूएस ने open war on terror declare किया और उसने चढ़ाई कर दी Taliban रेजिम पे, जिसको उन्होंने नाम दिया ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम। ये एग्जामिनेशन में बहुत पूछा जाता है, infinite reach and enduring freedom. और कुछ ही वीक के अंदर जो है ऑफ कोर्स वो तो जीत सकते नहीं थे यूएस के वॉरफेयर में, तो वो उन्होंने हरा दिया और Taliban रेजिम को खत्म कर दिया। अब वहां पे जो है 2002 से 2021 तक US backed democratic but fragile regime, बहुत ही फ्रेजाइल रेजिम जो है, पहले hamid karzai राष्ट्रपति बने, फिर ashraf ghani बने और वहाँ इलेक्शन जैसा हुआ, उसमें उसमें बहुत सारी धांधली की भी शिकायत हुई, लेकिन फिर भी एक फ्रेजाइल डेमोक्रेसी एक बनी, एक मॉडर्न डेमोक्रेटिक बनाने की कोशिश की गई और यूएसए ने, यूएसए और नाटो दोनों मिलकर ये करते थे। इन लोगों ने ये मैसेज दिया कि हम यहाँ स्टेट बिल्ड कर रहे हैं, एक फेल्ड स्टेट को बना रहे हैं, नेशन बिल्ड कर रहे हैं, मॉडर्नाइजेशन ला रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर ला रहे हैं, airport, port, road, highway, internet और सारी चीजें यहाँ पे बन रही हैं। यहाँ की बच्चियां अब स्कूल में जा रही हैं, कॉलेज में, वुमेन सड़कों पे निकल रही हैं, मेयर बन रही हैं, वो जॉब कर रही हैं, वो एजुकेशन मिनिस्टर भी वहाँ पे बनी। इस टाइप के जितने भी हो सकते हैं। वहाँ की क्रिकेट टीम देखिए कितना अच्छा वर्ल्ड कप तक में खेली और इंडिया ने भी उसको क्रिकेट टीम को यहाँ ट्रेनिंग दी और काफ़ी चीज़ें इंडिया के इंजीनियर वहाँ गए, वहाँ पे विशेषज्ञ गए, डॉक्टर गए, ट्रेडर गए, बिजनेसमैन गए और बिलियंस ऑफ डॉलर Afghanistan को रीबिल्ड करने में इंडिया ने भी खर्च किया। तो इस टाइप से जो है एक नया Afghanistan बनने की कोशिश अमेरिका के सहयोग और उसके दबदबे से वहां पे की गई। लेकिन क्या Taliban चुपचाप बैठे रहे? नो, इन ट्वेंटी इयर्स में वो लड़ते रहे, लड़ते रहे, लड़ते रहे और हालत ये कर दी उन्होंने अमेरिका की कि बिल्कुल अमेरिका थक गया कि भाई हम कब तक लड़ते रहे, हमारे सैनिक मारे जा रहे हैं, हमारा ट्रिलियंस ऑफ डॉलर वहां खर्च हो रहा है। वहां के लोग बेचैन होने लगे कि ये वियतनाम, दूसरा वियतनाम वार बन गया है, एक ग्रेव यार्ड बन गया है, तो वहां से निकल जाओ, निकल जाओ। और ट्रंप ने निकलने की घोषणा कर दी और जो बाइडन आए तो उन्होंने एकदम डेट दे दिया कि हम सितंबर 11 तक चले जाएंगे। इस बीच में जो है 2011 में एक घटना होती है, ओसामा बिन लादेन को मार दिया जाता है अमेरिका। अबोटाबाद पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी सफलता रही टेररिज्म के अगेंस्ट में। उस ऑपरेशन का नाम दिया गया नेपच्यून स्पीयर, ये भी आप याद कर लीजिए, पूछा जाता है। तो यही एक सफलता रही अमेरिका की, बाकी तो सब वहां फेलियर ही रहा। उसके बाद विक्ट्री के बाद उन्होंने एक बैटल तो जीत लिया, लेकिन ओवरऑल वॉर जो है वो एक तरह से हार गए। अब यहाँ देखिए जो ये जो स्टेट बिल्डिंग की कहानी जो मैं भी आपको बता रहा था पहले, वो थोड़ा सा और आगे सुनिए। 2004 में लोया जिरगा, ये भी पूछा जाता है, वहां का एक सुप्रीम काउंसिल, आप सुप्रीम ट्राइबल पार्लियामेंट कह सकते हैं, ग्रैंड काउंसिल, वो जो है जिसमें सभी ट्राइबल लीडर मिलते हैं और वहां सभी बड़े फैसले होते हैं। उन्होंने एक नया कॉन्स्टिट्यूशन 2004 में बनाया जिसने प्रेसिडेंट को बहुत सारा पावर दिया। hamid karzai उसके प्रेसिडेंट बने, फर्स्ट प्रेसिडेंट बने। फिर उन्होंने 2009 में इलेक्शन को फिर से जीता और दो टर्म तक प्रेसिडेंट रहे। 2000 वहां के जो एयरपोर्ट है काबुल में, hamid karzai एयरपोर्ट कहलाती है उन्हीं के नाम पे, और वो इंडिया से भी उनका गहरा नाता रहा है। 2004 से 14 में Taliban का रेजिस्टेंस, जैसा मैंने बताया, चलता रहा, सुसाइड अटैक होता रहा। नाटो और यूएस के ने अपना प्लान किया कि भाई हम चले जाएंगे, हमसे यहाँ पे रहना होगा नहीं। उन्होंने पीस टॉक भी Taliban के साथ शुरू किया कि यार झगड़ा झंझट खत्म करो, तुम भी गवर्नमेंट में इलेक्शन करके पार्टनरशिप करो, पीस के साथ करो, जो अभी गवर्नमेंट है उसके साथ में मिल के पावर शेयर करो।
2014 के अप्रैल में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होता है, वहाँ पे एक इनकंक्लूसिव रिजल्ट आता है, कोई फैसला नहीं होता है। अशरफ गनी और अब्दुल्ला अब्दुल्ला ये दोनों कहते हैं कि हम जीते हैं। बाद में दोनों मिलकर के यूएस के मतलब एक ब्रोकरिंग ब्रोकरिंग से मतलब मेडिएशन से एक पावर शेयरिंग एग्रीमेंट करते हैं। अशरफ गनी को जो है प्रेसिडेंट बनाया जाता है। 2014 से 2020 के बीच में Taliban Taliban जो है एक अधिक से अधिक जो है वो विक्ट्री करता जाता है, एक एक शहर वो जीतता जाता है। यूएस बिल्कुल थक चुका है, यूएस बैक्ड रेजिम जो है वो फ्रेजाइल है, वीक है। यूएस कहता है कि मैंने तीन लाख सैनिक को ट्रेन किया था अफगान के, लेकिन आप देख लीजिए कि क्या हालत है, वो तीन लाख या तीन सैनिक भी नहीं दिखे और कैसे काबुल भड़बड़ा के गिर पड़ा तीन घंटों के अंदर। तो वो रेजिम समझिए क्या था, कुछ नहीं। आप आप वीडियो देख सकते हैं कि ईद की सॉरी जुमे की नमाज हो रही है, अशरफ गनी और उनके कुछ खासम खास मंत्री और धमाकों की गूंज है और लगता है कि मतलब वो लोग डर के सहम रहे हैं। जहां प्रेसिडेंट भाषण दे रहे हैं अशरफ गनी और उनके बैकग्राउंड में जोरदार धमाका होता है और आप देख सकते हैं कैसे प्रेसिडेंट हिल जाते हैं। तो ये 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 फ्रेजाइल रेजिम मतलब Taliban ने उनको तबाह कर दिया, इतने इतना डराया और यूएस को बिल्कुल उन्होंने थका डाला, यूएस और नाटो को। तो ये जो, लेकिन इस बीच में स्टेट बिल्डिंग जैसा मैंने बताया हुई, वहाँ बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर बने, उसमें इंडिया ने भी बहुत इन्वेस्ट किया, बिलियंस ऑफ डॉलर। डेमोक्रेसी भी एक तरह से आई, वहाँ पे इंडिविजुअल राइट दी गई जो वेस्टर्न कंट्री में होता है, वुमेन की एजुकेशन हुई, स्पोर्ट्स एंड ऑल, मतलब एक ओपन एनवायरनमेंट बना वहाँ पे, सिनेमा हॉल से लेकर के इंटरनेट एंड अदर्स जो होते हैं, ड्रेस एंड, तो डेवलपमेंट मॉडर्नाइजेशन जो जो वेस्टर्न कहा जा सकता है वो वहाँ पे हुआ। फरवरी 2021 एक बहुत इंपॉर्टेंट डेट है। यहाँ पे यूएस Taliban की एक लैंडमार्क पीस एक ट्रीटी होती है दोहा कतर में। यूएस ने इसमें वादा किया कि हम सारे फोर्स को जो है अगले 14 महीने में हटा लेंगे और Taliban ने प्रॉमिस किया कि हम पीस टॉक करेंगे जो अभी Afghanistan गवर्नमेंट है, अफगान गवर्नमेंट, और हम टेररिज्म में इंडल्ज नहीं करेंगे आ, किसी भी तरीके से। तो इस ये एक पीस टॉक हुआ। ऑफ कोर्स Taliban ने उसको तोड़ दिया, उन्होंने कोई पीस टॉक नहीं किया अफगान गवर्नमेंट से, कहते रहे करेंगे करेंगे, लेकिन वो तो इतने बलशाली हो गए थे, वो एक से एक शहर जीतते जा रहे थे, उनको क्या पड़ी हुई थी। और अफगान गवर्नमेंट जो है अशरफ गनी की सोती रही, उनको कोई फर्क ही, मतलब इतना लुंज पुंज गवर्नमेंट थी, उनको तो भाग जाना था तो वो भाग गए। Now how the event unfolded after the peace deal. फरवरी के बाद देखिए तेजी से घटनाक्रम आगे बढ़ता है। अप्रैल 14 को जो है नए US president Joe Biden announce करते हैं कि हमारा यूएस ट्रूप एक एक चला आएगा, मई वन से शुरू करेंगे और सितंबर 11 तक हम वापस जाएंगे। देखिए सितंबर 11 क्या एक डेट उन्होंने चुना, वही सितंबर 11 जहां पे उन्होंने प्रण किया था कि हम वहां टेररिज्म को मिटा देंगे, उसी सितंबर 11 को वहां से वो भागने को मजबूर हो रहे हैं।
जुलाई, दो जुलाई को यूएस ट्रूप्स क्वाइटली चुपके से वहां का जो सबसे बड़ा एयर बेस उन्होंने बनाया था बागराम एयर बेस, वहां से निकल जाते हैं यूएस, छोड़ देते हैं अशरफ गनी को उनके भाग्य पे। जुलाई 21, 2021 को Taliban insurgent controlled about a half of the country's district, आधा कंट्री उन्होंने कब्जे में ले लिया। जुलाई 25 को जो है यूएस प्रण करता है कि हम अफगान जो ट्रूप है, जो जो अफगान गवर्नमेंट जो उनके सपोर्टर थी, उसको हम लास्ट तक जो है उसको सपोर्ट करते रहेंगे जिससे वो फाइट करें Taliban से। बिल्कुल झूठा प्रॉमिस था, कुछ नहीं उन्होंने किया। अब अब जो बाइडन बोलते हैं कि भाई कमजोर को कौन हेल्प कर सकता है, हम तो उसको इतना ट्रेनिंग दे रहे थे लेकिन वही खुद भाग गए तो हम क्या करें। अब एक तो ये पासिंग द बक है। अगस्त 13 को जो है Taliban चार प्रोविंस को के कैपिटल को एक ही दिन में कब्जा जमाता है। कंधार को जो उनका स्पिरिचुअल होम भी होता है, याद कीजिए कैसे कंधार में हमारी हाईजेक्ट फ्लाइट जाती है और कैसे Taliban उसको घेर लेते हैं, वो भी सीन हम लोगों को याद आता है। अगस्त चौदह पंद्रह में, चौदह पंद्रह को जब हम लोग आज़ादी का यहाँ जश्न मनाने की तैयारी कर रहे थे, Taliban ने जो है मजार शरीफ, वहाँ का बहुत बड़ा टाउन पुले अलाम और जलालाबाद जो सेकेंड बेस्ट मतलब कंधार के बाद हो सकता है, सब वो सब काबुल को उन्होंने घेर लिया चारों तरफ से। और पंद्रह को समझिए कि क्या तमाशा है कि यूएस कह रही है, यूएस यूएस के इंटेलिजेंस भी कह रहे हैं, ये सब मैसेज आ रही है कि अभी तो दो तीन महीने तक जो है अफगानी सेना जो है होल्ड आउट कर सकती है, काबुल को तो फॉल इतना जल्दी नहीं होने दिया जाएगा। और फॉल कुछ घंटों में हो गया। पंद्रह सोलह को ही Taliban की फोर्स घुस जाती है काबुल में, प्रेसिडेंशियल पैलेस को कब्जे में लेती है। उसके कुछ घंटे पहले अशरफ गनी अपने कुछ लोगों के साथ एक अज्ञात जगह को उड़ जाते हैं, कोई नहीं जानता वो अभी कहाँ है, कोई बोलता है उज्बेकिस्तान में, कोई बोलता है कहीं है, और मतलब पूरा कैओस हो जाता है। और आपने जो सीन देखा उसके बाद से तो एक दो दिन में आप देख रहे हैं कैसे लोग सड़कों पे बदहवास दौड़ रहे हैं, एयरपोर्ट की तरफ गोलियां चल रही हैं, आवाज आ रही है, कैसे लोग जो हैं प्लेन में घुसने के लिए मर रहे हैं और क्या वहां पे अफरा तफरी का माहौल है। और कैसे बाद में जो है यूएस एयर जो एयर जो पट्टी है उसको और जो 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 एयरपोर्ट है उसको अपने कब्जे में ले लेते हैं, एयर कंट्रोलर भी अपना लेते हैं, जिससे कि वहां से उनकी हवाई जहाज उड़ सके। पूरा जो आसमान है काबुल का वो यूएस के हेलीकॉप्टर के गड़गड़ाने के आवाज से गूंज जाती है। वहां दर्जनों हेलीकॉप्टर से वो अपने डिप्लोमेट को उठा रहे हैं, लेकिन वो कंट्री जो इतने पावरफुल नहीं है वो बेबस देख रहे हैं, हम भी अपने लोगों को नहीं ला पा रहे हैं। तो वो एक सीन, और जो अफगानी है वो कह रहे हैं हम कहाँ जाएंगे, हमें तो यहीं मरने के लिए छोड़ दे रही है पूरी विश्व की कौम जो है। तो ये वहां पे एक ट्रेजेडी अनफोल्ड हो रही है हम लोग के आंख के सामने।
अब यहाँ पे लास्ट में देखिए कि इसका क्या इंपैक्ट है यूएसए और Global Politics पे। सबसे पहला है कि इसने बिल्कुल धक्का लगाया है यूएस की जो इमेज है एक सोल सुपर पावर की और ग्लोबल चौधरी की जो है, जो गांव का चौधरी होता है ग्लोबल विलेज का हेज, हेजमन, उसको एक बहुत तगड़ा झटका पहुंचा है। वो हिल मतलब लोगों की नजर से एक अमेरिका का ये सीन कि अपने हेलीकॉप्टर से अपने डिप्लोमेट को उठा के वो भाग रहे हैं, ये एक हमेशा जहन में बस जाएगा कि इस तरह से एक सुपर पावर जो है लोगों को मरने के लिए छोड़ देता है, उन लोगों को जो उनके साथ मिल करके अफगान गवर्नमेंट चला रहे थे 20 सालों से, जिन्होंने उनको इतना अपनी जान को जोखिम में रख करके, जैसे मेयर कहती हैं जो एक लेडी है वहां पे काबुल में कि मैं अब इंतजार कर रही हूं मरने का, क्या इस तरह की बातें अमेरिका ऐसा सुपर पावर कैसा सुन के उसे लग, उन्हें लग रहा होगा। Second long distance protracted war lost by USA. Vietnam के बाद ये दूसरा वॉर है एक लंबा, जो कि एक तरह से यूएसए लूज कर रही है। ये इसको किस ढंग से हिस्ट्री लेती है, अमेरिका लेती है, ये देखने की बात होगी। चाइना और रसिया इससे बेनिफिट होता है, पाकिस्तान भी बेनिफिट होता है। China got a firm foothold in Central Asia, जो वो चाहता था, उसकी जो बेल्ट रोड इनिशिएटिव है बीआरआई, वो उसको वो पास करती है वहां से। ग्वादर पोर्ट जो है वो वहां रास्ता मिलता है, उसको मिडिल ईस्ट का रास्ता मिल जाता है, सेंट्रल एशिया का एक द्वार खुल जाता है। तो चाइना को बहुत अभी खुशी हो रही होगी और पाकिस्तान को भी, और रसिया भी एक तरह से बेनिफिटेड है। USA facing a USA facing a hostile Iran and Afghanistan. अब क्या है कि ईरान तो पहले से हॉस्टाइल है यूएसए का, Afghanistan भी एक हॉस्टाइल रेजिम वहां पे आ जाएगी, तो उसका इन्फ्लुएंस जो है मिडिल ईस्ट में घट सकता है। USA and western world theory जो उनका है कि स्टेट बिल्डिंग हम कर सकते हैं, मॉडर्नाइजेशन कर सकते हैं जैसे हम लोगों ने किया है, डेवलपमेंट कर सकते हैं जो वेस्टर्न डिस्कोर्स है, वो सब इट हैज सफर्ड सेटबैक्स, ये सब पीछे चला गया है। यूएन जो है फर्दर अपनी जो है रिलेवेंस को लूज कर रहा है। यूएन क्या कर रहा है, यदि आज कोई पूछे कि यूनाइटेड नेशन क्या हो रहा है, क्या उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ह्यूमन सिक्योरिटी को लेकर के, लोग लोगों को कैसे सुरक्षा दे रहा है वो, वर्ल्ड कम्युनिटी को कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि हो क्या रहा है। ये जो टर्मोइल और ह्यूमन ट्रेजेडी हो रहा है, एक नेशन स्टेट के बॉर्डर के अंदर मान लीजिए लोग मर रहे हैं, टायर पे चढ़ के गिर रहे हैं आसमान से, तो क्या पूरी दुनिया ऐसे मूक दर्शक देखेगी? ये एक क्वेश्चन है। क्या मतलब इसलिए क्योंकि ये एक पर्टिकुलर बाउंड्री के अंदर ये पीपल हैं तो वो खत्म हो जाते हैं, उनका कोई हक नहीं है किसी दूसरे जो लोग दुनिया में रह रहे हैं उनको बचाने के लिए आगे आने का कोई उनका राइट नहीं है। ये सोचने की बात है।
यदि हम Global Politics और IR के लिए इसमें लेसन देखें तो रियलिज्म जो है उभर करके आता है। आपने रियलिज्म पढ़ा, लिबरलिज्म पढ़ा और कई कंस्ट्रक्टिविज्म एंड बाकी, लेकिन क्या दिखता है जो जमीन पे दिखता है वो रियलिज्म दिखती है। एनार्किक वर्ल्ड ऑर्डर है, सेल्फ हेल्प, कोई वर्ल्ड गवर्नमेंट नहीं है, कोई यूनाइटेड नेशन नहीं है, आपको रक्षा अपनी खुद करनी है, सर्वाइवल अपना खुद देखना है। Afghanistan became the arena of great game between super power. ये तो मैंने आपको बार बार बताया, पहले ब्रिटेन और रशियन एम्पायर और अब यूएसए एंड यूएसएसआर, और अब जो है चाइना एंड यूएसए कह लीजिए। पॉसिबल फॉर सुपर पावर, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस Afghanistan वॉर ने ये दिखा दिया कि आप एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री को दूर से अपने फायर पावर से, अपने क्रूज मिसाइल से हरा तो सकते हैं वीक में, कोई दिक्कत नहीं, Afghanistan को आपने हरा दिया ओपन वॉर में, लेकिन वहां पे बहुत दिन तक रह करके आप उसको होल्ड डाउन नहीं कर सकते हैं, सालों साल सालों साल नहीं कर सकते हैं। यही इराक में हुआ, यही जो है वियतनाम में हुआ, यही इंडिया को श्रीलंका में फेस करना पड़ा हम लोग को, इंडियन पीस कीपिंग फोर्स हम लोगों ने भेजा। कहीं पे भी आप लोकल रेजिस्टेंस से आप पार नहीं पा सकते हैं। ये इसका एक लेसन है कि यदि कहीं की जनता ठान ले कि हम आपको नहीं मानते हैं तो आपको वहां से भागना ही पड़ेगा, चाहे आप कितने भी बड़े सुपर पावर, आप दूर में जाके राज नहीं कर सकते हैं। Human right, human security, liberty और जो नेशनलिज्म और नेशन स्टेट है, ये दोनों अभी टकराते दिख रहे हैं। कौन बड़ा है? क्या ह्यूमन सिक्योरिटी का कंसर्न नहीं है यदि वो किसी नेशन स्टेट के बाउंड्री में आते हैं? लिबर्टी का क्या मायने है यदि एक शासक जो है किसी नेशन स्टेट के बाउंड्री के अंदर छीन ले तो? ह्यूमन राइट्स कहाँ चली जाती है? और पूरी ह्यूमन कम्युनिटी जो है, ह्यूमैनिटी यदि अनडिवाइडेड चेन है तो वो कहाँ है? ये सारे क्वेश्चन उठते हैं। मॉडर्नाइजेशन एंड डेवलपमेंट जो है हमेशा एक वेस्टर्न डिस्कोर्स रहा है, रहेगा, उसको चैलेंज किया जाता रहेगा ट्रेडिशनलिज्म और कल्चरल रिलेटिविज्म से। Taliban के नजरिए से देखें तो वो कहेंगे कि शरिया बेस्ड जो हमारा इस्लामिक रूल है वही डेवलपमेंट है, वही जो है आगे बढ़ना है। हम पीछे चले गए थे वेस्टर्न कल्चर, मॉडर्नाइजेशन और डेवलपमेंट का जो नोशन जो वो कहते हैं उसको अपना के। डिबेट हो सकता है। State and nation building external support से लॉन्ग लास्टिंग नहीं होगा। अपने खुद के जब इंडोजेनस होगा तभी वो स्टेट बनेगा, तभी नेशन बन सकता है। ये बाहर से आप थोप नहीं सकते। 20 साल में कुछ नहीं हुआ, फिर Taliban के हाथों में चला गया Afghanistan. एंड फाइनली यदि हम देखें तो हमारे कंट्री के लिए भी बहुत चैलेंजेज हैं, बहुत ही कंसर्निंग है। हम लोगों ने एक फ्रेंडली स्टेट को लूज कर दिया। ये जो अशरफ गनी का जो स्टेट था Afghanistan, यूएस बैक्ड, वो हमारा दोस्त था। वहां हमारे इंजीनियर जाते थे, डॉक्टर जा रहे थे, इन्वेस्टमेंट बैंकर सभी जा रहे थे, वहाँ बहुत सारे इंडियन वहाँ जाके नेशन को बिल्ड कर रहे थे, हमारा इन्वेस्टमेंट था, बिजनेस था, वो सब जो समझिए बिलियंस ऑफ डॉलर उसमें ड्रेन में चला गया। तो तो ये सब को मे भी मतलब पता नहीं क्या होगा उसका। Had to face a hostile fundamentalist Taliban regime at its doorstep. आपको याद होना चाहिए कि पांच साल का जो Taliban रेजिम है उससे हमारा कितना छत्तीस का आंकड़ा रहा। कंधार में हमारे प्लेन को हाईजैक किया गया तो Taliban ने बिल्कुल हमें हेल्प नहीं किया, उन्होंने पूरे प्लेन को घेर लिया एंड दे इंश्योर्ड कि ये जो टेररिस्ट को छूट करके जाएं। एक तरह से उन्होंने हम लोगों को आंखें तरी दी और Taliban को हम लोगों ने कभी उस रेजिम को इंडिया ने मान्यता नहीं दी। केवल तीन ही स्टेट ने, पाकिस्तान, यूएई और सऊदी अरब ने उसको मान्यता दी थी, मैं मेमोरी से बोल रहा हूं। तो वो वो पता नहीं किस तरह से पेश आएगा, क्योंकि उसका जो विजन है वो जिहाद का है, वो पूरे दुनिया में जो है जिहाद करना चाहते हैं, इस्लामिक राज स्थापित करना चाहते हैं। तो उनकी नज़र कैसे पड़ेगी इंडिया पे, यहाँ इतनी मुस्लिम पॉपुलेशन है, कश्मीर पे कैसे पड़ेगी, कश्मीर के मिलिटेंसी पे उसका क्या असर होगा, पाकिस्तान से उनका इतना फ्रेंडली है, इनफैक्ट इसको पाकिस्तानी तालिबानी कहा जाता है। कुछ लोग कहते हैं कि ये Taliban वो है ही नहीं जो पहले की थी, ये उर्दू बोलने वाले Taliban है, पोस्तो नहीं बोलते हैं, और ये जो है पाकिस्तान के ट्रेंड किए हुए हैं, ये पाकिस्तान की पूरी फेवरेट मतलब की सरकार या पिट्ठू सरकार होगी। ऐसे में कश्मीर में हमारी चिंता है, वहां पे क्या होगी, क्या वहां मिलिटेंसी बढ़ जाएगी, ये सारी चीजें, या टेररिज्म बढ़ जाएगी इन जनरल, क्या कंट्री में टेररिज्म का खतरा बढ़ जाएगा। पाकिस्तान और चाइना जो हमारे मेन जो एडवर्सरी हैं इंडिया के, वो स्ट्रांग हो गए इस घटना से जो है हमारे इमीडिएट नेबरहुड में, उसका कैसा असर पड़ेगा, ये भी हम लोगों के लिए देखने की बात होगी। सो ओके डियर स्टूडेंट, ये आ, कुछ रेफरेंसेज हैं जो मैंने आ, बहुत ही हड़बड़ी में, क्योंकि मेरा मेन फोकस अभी एंट्रेंस टेस्ट है, लेकिन मुझे लगा क्योंकि आप में से बहुत लोगों ने मुझे मेल भेजा और बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट की कि सर इस पे थोड़ा आपको बनाना चाहिए, तो ये मैं शुरुआत कर रहा हूँ। यदि आप लोगों का रिस्पांस अच्छा रहेगा तो मैं जो भी घटना होगी जिसका पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस होगा उसको मैं लेकर के इस तरह से आधे घंटे के इसमें आने की कोशिश करूंगा। यदि आपको पसंद आया और आपका फेवरेट फेवरेट कमेंट मिला, इसलिए लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। Bye, thank you, see you next.